1 मिनट मैं आपको बताती हूँ मैं क्या पी रही हूँ। दोस्तों ये है काढ़ा। एक्चुअली मुझे ऐसा लग रहा है कि हल्की सी मुझे सर्दी जुकाम महसूस हो रही है, तो मैं बिल्कुल भी अपनी इम्यूनिटी को वीक नहीं होने देना चाहती, इसलिए मैं ये काढ़ा बना के पी रही हूँ। दोस्तों ये काढ़ा बहुत ही अच्छा है। अगर आपको सर्दी जुकाम है आप इसको पी लो, ये आपकी सर्दी जुकाम को खींच लेता है एंड जो भी मौसम चेंज होने की वजह से जो बीमारी होती है वो दूर कर देता है और साथ ही आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। तो दोस्तों ये काढ़ा बहुत ही कमाल का है। घर में देखो मुझे कितनी गर्मी लग रही है, एक्चुअली मैं बाहर बैठ के पी रही हूँ फिर भी मुझे गर्म लग रही है। एक तो मैं गरम गरम काढ़ा पी रही हूँ, एक तो मैं गरम गरम काढ़ा भी पी रही हूँ। तो दोस्तों घर में सभी लोग ये काढ़ा पीते हैं और उसको बनाना बहुत ही ईजी है। अगर आपको थोड़ी सी ऐसा लग रहा है कि आपको सर्दी जुकाम है तो आपको इसे ज़रूर पीना चाहिए। दोस्तों इसमें बहुत ही औषधि वाली चीज़ें हैं जो हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। दोस्तों ये गर्म है तो मैं इसे फिनिश कर लेती हूँ, क्योंकि ठंडा हो जाएगा तो वो इतना इफेक्ट नहीं है। काढ़ा हमें गर्म ही पीना चाहिए, तो मैं इसे ख़त्म कर लेती हूँ और तब तक आप ये वीडियो देख लो कि आपको ये काढ़ा कैसे बनाना है। अगर आपको सर्दी जुकाम महसूस हो रही है, आपको लगता है कि आपको अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी है, तो आपको ये काढ़ा ज़रूर ट्राई करना चाहिए। तो चलो आप लोग ये काढ़ा देखो कैसे बनाना है आपको, तब तक मैं इसे फिनिश करती हूँ। और हाँ दोस्तों, पहली बार चैनल पर आए हो तो आपको क्या करना है, नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे सब्सक्राइब कर लेना है, बगल में लगी घंटी बजा देना है, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन, उसे भी क्लिक कर देना है ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मैं इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ। तो चलो दोस्तों हम लोग फटाक से ये वीडियो देख लेते हैं, तब तक मैं इसे फिनिश करती हूँ।
तो चलिए दोस्तों हम लोग ये काढ़ा बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने 2 बड़े कप पानी ले लिया है, जिसमें लगभग 1.5 इंच अदरक को अच्छे तरह से कूट करके इस पानी में उबलने के लिए डाल दिया है। अब यहाँ पे जो दूसरी इम्पोर्टेंट चीज़ मैं ले रही हूँ वो है गिलोय, जिसकी बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है कोरोना टाइम पर। दोस्तों मेरे पास है गिलोय की एक बेल जो घर पे मंगा लिया था हम लोगों ने काढ़ा वगैरह बनाने के लिए, और इसके पत्ते सूख गए हैं, बट आप मंगा के रख लो, कई दिन तक चलता है। तो यहाँ पे मैंने गिलोय की एक डंडी ले ली है। दोस्तों ये गिलोय जो होता है वो हमारे इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है, जिससे सर्दी खांसी जुकाम से हम बच सकते हैं। बहुत सारे रोग बैक्टीरिया एंड वायरस से बढ़ सकते हैं, क्योंकि ये हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। तो इस गिलोय को भी अच्छे से कूट कर इसका अच्छे से जूस निकाल लेंगे। दोस्तों मैं 4 से 5 काली मिर्च लूँगी। काली मिर्च भी बहुत दिनों से यानी सर्दियों से हमारे यहाँ यूज़ किया जा रहा है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो सर्दी खांसी जुकाम को जड़ से ख़त्म कर देते हैं। अब मैं लेने वाली हूँ 3 से 4 लौंग। दोस्तों इन सारी चीज़ों को हम आपस में कूट लेंगे, यानी इसका रस निकाल देंगे। दोस्तों लौंग भी बहुत पुराना नुस्खा है सर्दी खांसी जुकाम को दूर करने का। इसमें antibacterial, anti inflammatory, anti fungal, antioxidant और एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं, जो बहुत सारे रोगों में हमारी मदद करता है। अब ये सारी चीज़ें हमें अदरक वाले पानी में डाल देना है। दोस्तों अब हम इन सारी चीज़ों को तब तक उबालेंगे जब तक ये पानी आधा ना रह जाए, इसलिए इसे अच्छे से ढक दीजिए।
अगर आप ढकेंगे नहीं तो इसके जो गुण है ना वो बाहर चले जाएंगे, तो इसे ढक के ही हमें पकाना है। बीच में एक बार से चेक ज़रूर करिएगा। ये देखिए हमारा जो पानी है वो लगभग आधा रह गया है, इसे अच्छे से चला देते हैं। दोस्तों अब हमें चीनी ऐड करनी है। मैं यहाँ पे चीनी ऐड कर रही हूँ, आप हो सके तो मिश्री ऐड करिए अगर आपके पास है, क्योंकि मिश्री भी औषधीय गुण होते हैं उसमें भी, जो सर्दी खांसी जुकाम को दूर करने में हमारी हेल्प करती है। मिश्री का काढ़ा बहुत ही अच्छी है। आप चाहो तो यहाँ कुछ और चीज़ें भी ऐड कर सकते हो। दोस्तों आप चाहो तो यहाँ तुलसी ऐड कर सकते हो, पर मेरे पास तुलसी नहीं है तो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ ग्रीन टी। दोस्तों ये जो टी है, ग्रीन टी है, इसमें तुलसी और लेमन का फ्लेवर है। ये ऑर्गेनिक इंडिया की ग्रीन टी है, तो मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, जिससे इसका स्वाद भी अच्छा हो जाएगा और कलर भी। और ग्रीन टी भी हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो आप हो सके तो ग्रीन टी का इस्तेमाल करें, जिससे हर कोई घर का बच्चा भी इस काढ़े को पी सकता है, क्योंकि इसका स्वाद वाकई में अच्छा हो जाता है। दोस्तों हमारा काढ़ा बनके तैयार हो चुका है और यहाँ पे आप देख लो मेरे पास दो चीज़ें, एक कप है, एक ग्लास है। ग्लास में मैं खुद पीने वाली हूँ क्योंकि मुझे सर्दी खांसी जुकाम है और साथ ही मेरी दीदी को भी है, तो मैं ये काढ़ा उनको भी देने वाली हूँ। तो मैं कप में उन्हें दूँगी और ग्लास में मैं खुद पीऊँगी। तो चलो इसको पीते हैं। दोस्तों ये जो काढ़ा है, हमेशा याद रखिए कि आप कोई भी काढ़ा पी रहे हो तो उसे गर्म पिएं। गर्म का मतलब है हल्का गुनगुना, जिससे आप बिल्कुल ना जलें। दोस्तों गर्म काढ़ा पीने से ही सर्दी खांसी जुकाम है वो ख़त्म हो जाता है।
एक साथ पीना थोड़ा मुश्किल हो रहा है।
साथ ही हमारी इम्यूनिटी है, रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो बढ़ती है। और इस टाइम इम्यूनिटी पावर को बिल्कुल भी वीक ना होने दें, तभी आप कोरोना नामक वायरस से बच सकते हो। यानी जब तक हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता ही नहीं रहेगी तब तक हम इस तरह के वायरस से नहीं बच सकते। तो अपनी इम्यूनिटी का ज़रूर ख्याल रखें और हो सके तो इस काढ़े को पीते रहें।
तो दोस्तों मैंने ये जो काढ़ा है बिल्कुल फिनिश कर लिया है, मैंने पी लिया है और अपने शरीर में मुझे गर्माहट सी महसूस हो रही है इतने टाइम। एंड देख लो कितना ज़्यादा पसीना भी निकला है, जबकि हवा इतनी बढ़िया चल रही है यहाँ पर। तो आपको इसे ज़रूर ट्राई करना चाहिए। अगर आपको लगे कि आपकी इम्यूनिटी थोड़ी सी वीक हो गई है तो तुरंत ये काढ़ा पियो, और सर्दी जुकाम महसूस हो रहा है तो आपको तुरंत ये पक्का बना के पीना चाहिए, तुरंत इफेक्ट होगा। आप इसे ज़रूर पीना और पीने के बाद आपका क्या अनुभव रहा मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करना है। बोल रही हूँ ना तो मुझे लग रहा है कि मेरी गले से ना गर्माहट आ रही है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, गले की सिकाई भी हो रही है, तो इसे ज़रूर ट्राई करना हो, बहुत ही अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर है। और हाँ दोस्तों, वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लेकर कोई भी सवाल है तो कमेंट्स बॉक्स में पूछ लेना, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगी। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी फैमिली के लिए। अगर आपको लग रहा है कि किसी की जो हेल्थ है वो थोड़ी सी वीक है इस वक्त, उसे इस काढ़े की ज़रूरत है, तो ज़रूर उसके साथ शेयर करना। एंड दोस्तों क्या करना है आपको, पहली बार चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बगल में लगे घंटी बजा देना, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन, उसे भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फिलहाल दोस्तों मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।